आप मेंसे कितने लोग हैं जो बहुत एक्साइटेड हैं आज के सेशन को ले करके तो अब मैं जैसे ही आपको नाम बताऊंगा उनका जो हमारे आज की गेस्ट हैं तो आपका जो एक्साइटमेंट लेवल है वो और बढ़ जाएगा यह बताने से पहले के गेस्ट कौन है मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ यूट्यूब के बारे में यूट्यूब में क्या है कि पूरे वर्ड की अगर बात करी जाए तो करोडो चैनल है जो अलग-अलग genres में हैं अलग-अलग categories में हैं उसमें से दो बड़ी categories है motivation और education पूरे वर्ड में जो वर्ड का number one motivation channel है वो मेरा है और जो वर्ड का number one education channel है किसी independent creator का वो उनका है जो कि हमारे guest है उनके 17 million से ज़्यादा subscribers है Please give an energetic and warm welcome to the one and only Khan Sir क्या है जी, कैसे हैं आप इससे पहले कि audience आपसे कुछ पूछे या interact करें मेरे माइंड में एक question है आपके लिए जो बच्चे है वो आपके इतने दिवाने क्यों है इतने पागल क्यों है आपके पीछे मतलब मेरे comment section में भरा पड़ाता Khan Sir कभाएंगे, Khan Sir कभाएंगे मतलब ऐससे क्या जादू कर दिया है अपने बच्चों के ओकर यह सवाल हम आपसे भी पूछते हैं हमारे पे इतना comment है मेरे तो ओफिस में लोग चले आएगी सर कभ जा रहे हैं क्युक्क हम तो एग्जेक्ट है वहीं पढ़ाना है तो तो हम लोग का मेन है कि बच्चों को जो जरूवत रहती है कि अगर लड़का पढ़ने आया है उसके मन में कोई डाउट ना राजाए हम उसको कहते हैं कि हम तुम्हें पढ़ा रहे हैं तो भूल के दिखाओ याद जर के नहीं है प्लस आप जिस प्राइस पॉइंट पर पढ़ा रहे हैं आई थिंक वह सबसे कम है वह बहुत ही कम है सर यह जो फीस का कल्चर है यह हमारा इंडियन कल्चर नहीं है मैंने देखा कि आपका यह जो चैनल है कि यह पिछले तीन साल के अंदर अंदर ही ग्रो किया है हमको जब चैनल सुरुआ तो एक दिन में हम चार पांच वीडियो बनाएं एक हमको कुछ आता आज भी नहीं आता इतना तो हम देख के कामरा उमरत हम कंफूज हो गए बापरे तो हम एक ही दिन में वीडियो शुट किया पढ़ाने वाला टॉपिक था हमको उसके बाद कभी वीडियो नहीं एक ही बार सुट कर लिये और एक जो तहें जिनका कैमरा वगर था में पस कैमरे भी नहीं थे उस ताइम और कैमरा 35,000 था तो छे महीना इसी में लग गग गया जो पॉइं तीच जा जाएगा तो उनके कैमरे से सुट किये उन्होंने कोई चार्ज लिया उसके बाद हम छोडी दिये लॉगड़ी दिये लॉगड़ा तब हम कैं आप कैसे पढ़ाएंगी हो तो एक दिन दो दिन करते करते अचानक लंबा हो गया तब हमको लगए याद मेरा चैनल भी है वहां तो उस समय उस पर लगभग 30,000 सब्सक्राइबर हो चुके तो जैसे लॉगड़ाँ लगए तो उस पर पढ़ाँ चालो कि और पतानी क्या लोगों को पढ़ाई में इतना इंट्रेस्ट आगया कि आपका स्टाइल एसा है तो आपका स्टाइल एसा है सो दोसा साल मेंटली हजार साल कर देंगे उन्होंने पढ़ाई का मॉडल चेंज कर दिया उन्होंने ऐसा डिजाइन किया कि टीचर की रिस्पॉंसबिल्टी यहां खतम नहीं हो जाती है पढ़ाना तो कोई भी पढ़ा सकता है टीचर की इससे बड़ी रिस्पॉंसबिल्ट इसे समझाना, वो समझा कि नहीं समझा, अगर लड़का आपके समझाने के बाद डाउट रह गया, तो आपकी गलती है, लड़का हमसे पुछता है, सर इतनी भीड है आपके पास, तो कहें सर डाउट कैसे पूछेंगे, हम कर यह तो हमारा डाउट बचेगा तब ना होगा कि पिछले दो साल के अंदर अंदर जो आपके चैनल की ग्रोथ हुई है, जैसे आप खुद ही बता रहे हैं कि आपके 30,000 के करीब सब्सक्राइबर थे, आज की डेट में 17,000,000 है, और मेरा एक क्वेशन और है, इससे पहले के ओडियंस में से आप से कोई क्वेशन जैसे तो बोलने को तो आप कुछ भी बोल दो, किना भी बोल दो, हुई है कांट्रोवर्सी बहुत बार, अचुली बच्पन से उमको फॉज में जाना था, और फॉज वालों के लिए यह सम माइने नहीं रखता, उसको करना है मतलब करना है, तुम सामने कुछ भी रहो, पता नहीं हो, मतलब आपके आसपस, बम को भी पता है कि टीचर की इजद किया जाता है, क्या बात है, क्या बात है, मैं समझ पा रहा हूं कि यह आपके अंदर जो एटिट्यूड है, यह कहां से आ रहा है, क्योंकि आप बच्पन से ही फॉज में जाना चाहते थे, तो आप क्यूंके मैदान में ही कड़े है, बस फर्क यह कि आपके हाथ में कलम है, हतियार ना हो करके, हतियार से ایک आध्मी कि जान जा सकती है, क्लम से बहुत ताकत होता है, raise управ कोलितियों से लड़ सकता है, हर तरह की समस्याओं से, और यह कैसा आत्यार में मेटल डिटेक्टर में भी मेरा क्वेश्चन यह है कि अभी प्राइवेट ओगनाइजेसंस में पीटिने का पनिस्मेंट का ये सिस्टम जो है खतम हो गया है हम आपके वीडियो में देखे हैं सर कि आप बड़ा सा रोल रखे रहते हैं पुलिस वाला लाठी हो पुलिस वाला लाठी है और स्टेज बुल क्यों कि मुझे मतलग कुछ इसी प्राइव करना थे ठीक है संदेप सर को देख लिए मेरा तो वह इस हो जाना है क्या हो जाना है तो कुरा कंपलीट करो लड़कों को जहां तक पीटने की बात है जब पढ़ाने की बात आगी तो उसको हम पूरे बहतरीन धंग से पढ़ाएंगे लेकिन जब सजा देने की बात आगी न तो वो भी बहतरीन धंग से होगा इसे थोड़ी होगा कि बस एक के चीज बहतरीन धंग से होगा और डर का होना बहुत जरूरी है यह डर भी अपने आप में एक motivation है क्योंकि जब आगी मत एक ऐसा डर जिसको आप लगे कि नहीं ने थोड़ा सा और करने की जरूरत है फिर तो यह हम इसको क्रॉस कर जाएंगे आप तो लड़कों के अंदर यह डर बनाना भी जरूरी रहता है और यही बात यूपी एसी वाले की जो आपने बोला बहुत सारे लड़के वे उसके रहेंगे कहां से तो ओल ओबर इंडिया से कश्मी से कन्या कुमारी तक गरीब से गरीब इलाड़का उसको पढ़ सकता है यह कुछ हजार रुके मंतली 12-14 साल का पड़ेगा ख़तम हो जाएगा इतना महीं यह जो डंडे बात इनोंने कहीं यह सच है मतलब आप सच में पुलिस का ही है वो और मारते हो कि मतला कोई लड़की छेड़ता है यह कोई बल्टा करेंगे तो पिटाएंगे वो यहां पर कैमरें जैसा भी रहें कुछ भी रहें कुछ भी पिटाना तो उनको फिक्स है एक थो कोई मतलब विधायक जी थे उनके लड़का को पीट दिया तो चलाएं दल बल लेके अपना वहाँ पे उसने घर पे नहीं बताया था कि सर ने पीटा है बस बोल दिया कोईचिंगे पीटा है बात में पता चला हम पीटे है तो उसके पीता जी मेरे सामने और पीटे उसके बढ़ पीटे अपका सबसे बड़ा डर क्या है अब दोनों क आज के सेशन से पहले कोई डर नहीं था लेकिन अब मुझे इनकी डंडे वाली कानिया सुन करके डर लग रहा है कि कहीं मैंने गलती से कुछ बोल दिया और इनोंने कहीं पीछे कुछ रखा हुआ है और यही आ करके अगर इनोंने मेरी पिटाई कर दी तो बहुत बुरा हो जा हो आज सोजें है आप कि कवैए ए आफ क्ल cassette क्लास्य घुवशाशी है आप क्लास साथ गंट अपी बी क्षू य करते हो आपने फुरिय कर रह मेरे स्था परिशानर रहते है आपार दियर द़ दो बज़े सोते घुप ज़ उड़ यातेय। अटे देर ना क्यो करते हो इρχ हो तो औम में ग्न्रास पर दूब ने को साथ वड़ना पडता है नहीं? तो आपम त्मीयों थो कुछा थोदी रहे हैं. नहीं कोई थोड़ी रहे है. परिशानवर दीन में सो नहीं है. तो इसोड़ा प्रषारा भिषया का रूदी है आप करो सिथा थी देल का मौका दिया और अब तक मैंने आपको सिर्फ फोन या लैप्टॉप में देखा है दोनों को आज फर्स टाइम लाइव देख रहे हूं तो बहुत अच्छा लग रहा है तो मेरा कुशन यह सर आप से जब हम लाइफ में कोई डिसीजन लेते हैं कि हमें यह पर्टिकुलर ची और उसकी वज़े से हम अपना डिसीजन चेंज कर देते हैं तो मेरा कुशन यह कि कैसे हम अपने डिसीजन पे स्टिक रहे हैं कैसे हम जो दूसरे के ओपीनियान उनको अफेक्ट ना होने दे अपने उपर दूसरे से सला लेने से पहले एक बार खुद उस पर रिसर्च कर ल उसके बाद आप किसी से सला लेने जाहिए इनकी मन मैसी आप बता गडवा जाएगा तो मुआ पहले आपको R&D करना पड़ता है और जिंदगी हो या गाड़ी जीतेगा वोई जो टाइम पे गेर चेंज कर रहा है तो डिसीजन चेंज करना बहु जादे गलप नहीं है इन्होंने बहुत अच्छी बात कही है और मैं इसी बात में त्वड़ा सा और आड़ आड़ान करूगा कि यह जो आपने काना है कि अपने डिसीजन पर स्टिक कैसे रहे हैं यह कोई अच्छी कॉलिटी नहीं है क्योंकि टाइम तू टाइम आपको अपने डिसीजन को अगर किसी knowledge experience के बेस पे बोल रहा है फिर चाहे वह positive बोल रहा है चाहे negative बोल रहा है दोनों ही माइने रखता है उसके बाद में research करनी है और फिर research करने के बाद में final decision अपना खुद का होना चाहिए अब वो decision उससे अलग भी हो सकता है जो आपने पहले लिया था और वो same भी हो सकता है सर मेरा question दोनों से है आप से how to deal procrastination and laziness हमारा brain है यह बहुत आलसी टाइप का इसको आराम खोजना पसंद है अब थोड़ा सा भी है इसको आराम क्यों लेकर चले गा ना तो फिर उधरी रहेगा आप सोचेंगे 10 मिनट कर लेता है ना तो 10 मिनट दो घंटा बना देगा उसको टॉर्चर कीज़े चल दस मिनट बाद में उसको आप उसको आप उस पर हावी मत ओ कर लिजए बाद में देखेंगा ना नोटिफिकेशन आप आप हावी मत होने दीजे आप अगर आप पाँच मिनट भी थोड़ा सा लूच पड़े ना थोड़ा सा कमर सीधा कर लेता आपको हावी मत होने दीजेगा उसको अपने उपर जब हम फिस जाते हैं ना तो फिर हमको काम करना ही पढ़ता है जब तक आप सोच रहे हो तब तक सोच रहे हो उसको आप सोचे चले जा रहे हो अपने माइंड में मैं यह करixíंगा और फोगरास्टिंेत हो रहा है वह चीज टलती चली जा रहा है तो उसको छोटे-चोटे लेवल पर बेकडाउन करके उसको कर दो, that is number one, और जैसे ही करना शुरू करते हो, कोशिश करो कि उसको जब तक क्या आप सही से नहीं कर लेते हो, उसको छोड़ना नहीं है, तो आपकी lazyness भी खतम हो जाएगी, कई लोगों तो हमने देखा है, जो सब्ता में कुछ भी नहीं करता हूँ भी संडे को आराम कर रहा है, वैसे कहां भी जाता है, कि अगर कोई काम आपको करवाना है ना, तो ऐसे किसी इंसान को दो, जो बिजी है, ऐसे आदमी को मद्दो जो खाली है, यह इख जो परफेक्टुए और कि किसी को भी आप दिखेगा, जिस को आप कहते हैं कि मतलब ठीक ठाक समज्ज़ें कि नहीं यह बहुत आगे हैंगी, वो एक काम को खतम करने को कभी आप अराम नहीं करेगा, जॉन भासा ठीक लागे तौने में पूछ दो जॉन पूछ दो जॉन पूछे के जाद है नि कि जिसे अमनी के पढ़ाही करें निसन तो कभी-गभी डेली टार्गेट्स जो ला तो कंप्लीट न उला अगर टार्गेट्स कंप्लीट भी ला तो फिर ऐसा इरिटेशन या फिर एंजाइटी या फिर और करना है या फिर अभी नई हुआ उचेज हमेशा रहला तो वो कम कईसे गरल जाए दिखे टार्गेट्स को न हम लोग को एक अपनी हिसाब से पहले फिट करना चाहिए ऐसा नहीं कि दूसरे किसी इंसान को देखके हम टार्गेट फिट कर ले कोई लड़का आठ घंटा पढ़ रहा है कोई पहली बार अभी पढ़ना ही चालू किया उसको देखके आठ घंटा पढ़ेगा तो पढ़ा ये छोड़ देगा तो आप अपनी चंटा के हिसाब से देखिए कि आप कितना पढ़ सकते हैं अगर आपने एक घंटे को बना लिया कि हम एक घंटा पढ़ सकते हैं अगले एक हपते तक उसको सस्टेन रखिए जिम में कैसे करते हैं लोग पहले दिन उठा लीजेगा ये कुंटल तो हार्ट अ अपनी चंटा को भी देखिए हर इंसान की चंटा अलग है कंगारू को देखके हाथी चलांग मारेगा पहर तोड़के बढ़ जाएगा अब संदीर का मोटीवेशन देखके इसका मतलब कि ट्रेन के आगे खड़ा हो जाएगा धगेल देंगे तुमको हाला कि या इसा कर देते हैं लेकिन ऐसा करिएगा लोग नहीं चंटा पता होना चाहिए आपके अंदर एंजाइटी हो रही है कि मैंने कर तो लिया है आप यह है कि अगर आपके अंदर इंजाइटी हो रही है तो बेसी कली आपको यह देखना है कि आगर आपके अधर इसाइटी हो रही है यह दिन में आणो आँड गँंटे करीा आपने चे अच्छे स्टुडेंटे फिर वी एंडडे नहीं तो ये तो अच्छी quality है ना, ये तो एक brilliant student की quality है क्योंकि anxiety उसी को होती है, जो care करता है, जिसको परवा है, उसी की तो anxiety होती है, जैसे मा को एपने बच्चे के, जैसे मा को अपने बच्चे को ले करके anxiety होती है, कोई बात नहीं edit कर देंगे इसको हम जैसे एक माँ है उसको अपने बच्चे को ले करके anxiety होती है थोड़ी सी भी तब्वित खराब हो जाए उसको anxiety होती है चाहे बच्चा ठीक भी है डॉक्टर को नहीं होती है क्योंकि माँ को उस बच्चे से प्यार है तो that means कि आप अपनी पढ़ाई को ले करके serious हो इस वज़े से आपके इंजाइटी हो रही है which is normal जहां पर प्यार मुभबत होती है वहां पर थोड़ी बच्चा इंजाइटी तो होती ही है समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आप लोग समझ रहे हो ना मैं कहां जा रहा हूँ जब वो किसी और से बात करती है तो अंजाइटी होती है ना सर आपकी स्टोरी अमने सुनी थी तो एक टाइम आया था जब आप गंगा किनारे जाके बैठ गये थे उस समय आपको कुछ समझ नहीं आ रहा था तो उस समय मतलब आपने ये डिसिजन कैसे लिया कि अब आगे नहीं यहां से वापस जाना है रास्ता ही नहीं था घर जाने के लिए अटलिस्ट नबवे रुपे चाहिए थे जेवे चालीस रुपे थे कैसे घर जाते हैं और हम गंगा की किनारे चुपचा बैठे बैठे हम कहीं कि अब बहुत टेंशन हो गया अब घर जाना चाहिए रूम पे तो किराई की रूम पे या अदमी सारे लोग रहते है गए महाँ पर तो रूम लॉक हो गया था तुम खटकटा है तो उपर से गुस प्रॉब्लम्स यह यह तो बहुत लोगों ने फेस करी वहाँ पर आप अकेले नहीं है बहुत लोगों ने यह प्रॉब्लम्स फेस करी बहुत तरह की प्रॉब्लम्स देखी बहुत तरह की स्ट्रॉगल्स देखी लेकिन वो सब इतने कामयाब नहीं हो पाई जितने के आप ह तो आपके अंदर ऐसा कुछ ना कुछ है जो औरों के अंदर नहीं है तो वह मैं जानना चाहरा हूं कि वह ऐसा क्या था जहांसे कि आपका दिमाग यहां तक सोच पा रहा है कि मैं पूरे इंडिया में इतने बड़े लेवल का चेंज लेकर करके आ सकता हूं एजूकेशन फिल दे रहा है धाइसो दे रहा है तो हम उसको यह कोशिश करते हैं कि तुम्हें ऐसा लगे कि नहीं हमने दस बीस हजार का पाल लिए यहां पर वो इमांदारी से कभी कमी और हमेशा अगर हम प्रामिस एक्स का करते हैं तो डिलिवर फोर एक्स करना चाहते है ध्यान से सुनना ध्यान से समझना इस फर्क को अगर आप समझ पाए तो बहुत आगे जाओगे लाइफ में एक वो होते हैं जो यह सोचते हैं कि हमें सब कुछ मिल जाए हमें कुछ भी करना ना पड़े दूसरी कैटेगरी होती है लोग की जिनको जितना मिलता है उसमें भी चोरी चकारी करत देखा जाए तो 2.200 रुपए कुछ भी नहीं होता है 2.200 रुपए अगर मैंने लिया तो कैसे उसको 400 रुपए की वैल्यू दू यह ज़ा थिंकिंग है ना यही एक फर्क होता है एक ऐसे इंसान में जो बहुत आगे निकल जाता है और उस इंसान में जो मीडियो अकर रह ज अगर यह आपने अभी बनाया है या यह कोई पुराना आपका वह है बनते राता है इसे फ्लो फ्लो में बन जाता है आपके अनननस अरे कभी छुपा हुआ है कही ना कहीं जो बहार आना चाहता है कभी ना कभी आपने सोचा होगा कुछ कभी कभी एक चीज है एक चीज है है संगत का बहुत असर पड़ता है यह चीज को हमें संगती का मतलब हलके मिले लेता है संगती का मतलत है संगती का मतलत इसके लिए नहीं आए हैं लोग कहते हैं कि सर नाम क्यों नहीं बताते हैं अपने हमारी एक ही सोच है कि जाने के बाद इस दुनिया से हमको मतलब एक चीज देना चाहते हैं स्टूडेंट्स को कि वो याद करें कि इस पैसे की भाग दोड की दुनिया में हर कोई दोनों हाथ स लूटने में लगा है लगा है यह सब को लगा है तो हर कोई को यह सोचना चाहिए कि था कोई इंसां जो इतने कम फीस में इतनी सिख्षा जो महंगी थी जो कमाने का रास्ता था उसको भी एकदम कंपडिशन इतना कर दिया कि अब लोगों को अपनी फीस बढ़ाने में डर करता है कि यार का लड़को कमेंट करता है कि खांसर इतना ले रहें आप बढ़ बड़ का टीचर अगे अगर श्माजदारी या गए तो इंसां कामयाब हो गया लिगर समाई सला गया फिर समाजदारी या फिर तो पेकार है तो सर मतलब कुछ आपको एसी चीज लाना है जग कि खांसर आप मेरी बात नहीं समझे तो यही होता है सर नहीं सर का मोटिवेशन जादे हो जाता है जब आप स्ट्रगलिंग फेज में हैं तो कम से कम चीजों को अपने उपर खर्च किए जादे से जादे सीखने में खर्च किए अगर आपको राजा बनने का सोख है तो गुलाम की तरह मेहनत करना सीखिए तब राजा बनने तो अपने बनाए इस पिजडे से बाहर निकल के देख तू अपने आप में एक सिक अंदर है थैंक यू सो मच सर फर कमिंग बहुत मजा है या मेर को आपके साथ में इंट्रैक करके आप लोग को भी बहुत मजा आया होगा थैंक यू सो मच जी झाल झाल